हाँ जी, देखिएगा जरा। तो जैसा कि अभी रेगुलर कॉलेज इकोनॉमिक्स का दो तारीख को एग्जाम था, वो पेपर आप हो चुका है। क्वेश्चन पेपर आपके सामने आपके स्क्रीन पर मैं लेकर आ गया हूं। आइए क्वेश्चन पेपर पर डिस्कशन करते हैं और इस बात को समझते हैं कि जो मैंने इंपॉर्टेंट 40 क्वेश्चंस आपको मार्क करवाए थे उसमें से कितने क्वेश्चंस आपके पेपर में आए हैं और क्या चीज़ थोड़ी सी अलग थी। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि why production possibility curve are concave to the origin. पहला क्वेश्चन आपके पास में यह है बच्चे। तो आप सबसे पहला क्वेश्चन देखिएगा, इसमें एक ही क्वेश्चन में आपके पास में पहला क्वेश्चन यहां से लेकर यहां तक जोड़ा गया है। उसके बाद under what condition would it be convex and linear, मतलब कि किस सिचुएशन में ये कॉन्वेक्स हो सकता है और किस सिचुएशन में ये लीनियर हो सकता है। तो यहां पर आपके पास में एक ही सवाल में दो सवाल अटैच है। तो सबसे पहले कितने क्वेश्चन पूछा है यहां पर, पार्ट ए में, पार्ट ए में यहां पर दो क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए गए हैं। ठीक है, पहली बात आप समझिएगा, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व ये आपके पास में ये कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन क्यों होता है। तो जैसा कि आपको आप देखेंगे ये क्वेश्चन बिल्कुल मेरे नोट से है, जहां पर मैंने पीपीसी का वीडियो वन देखिएगा आप, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व स्केरसिटी आपकी वीडियो वन स्केरसिटी के ऊपर है, बट प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व जहां पर मैंने स्टार्ट करा है, जहां पर इसका इंट्रोडक्शन दिया है, आप उस वीडियो में जाइए, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व क्या, वहां स्टार भी बनाया है मैंने, उसमें मैंने इंट्रोडक्शन दिया है, पूरा का पूरा अच्छे से बताया कि प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व क्या होता है। उसमें मैंने आपको यहाँ पर एक बात भी आपको सामने बताया था कि दो टाइप्स के गुड्स का प्रोडक्शन एक इकोनॉमी करती है। मैंने कॉम्बिनेशन लिया है आपका यहाँ पर, पहले ए मैंने आपसे कहा था कि एक कॉम्बिनेशन लिया है और कॉम्बिनेशन और दो टाइप की गुड्स ले ली मैंने, एक मैंने गुड्स एक्स और एक मैंने गुड्स वाई ले लिया। गुड्स एक्स यहां पर मैं एज अ कैपिटल गुड्स, आपको याद होगा, मैं थोड़ा सा रिमाइंड करवा रहा हूं बस आपको और कुछ नहीं, मेरी क्लासेस में जाइए, वीडियो में जाइए, तसल्ली से एक ही टॉपिक के ऊपर एक घंटा दिया हुआ है। तो यहां पर कंज्यूमर्स गुड्स, ठीक है जी। तो यहां पर आपके पास में कॉम्बिनेशन ए है और कॉम्बिनेशन ए में अगर आप सारा का सारा रिसोर्सेज अपना जो है आप कंज्यूमर गुड्स के प्रोडक्शन में लगा दोगे तो कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन कितना होगा आपका, कुछ नहीं हो पाएगा, जीरो कर पाओगे।
तो एक इकोनॉमी के पास में रिसोर्सेज लिमिटेड होता है और वो अपने लिमिटेड रिसोर्सेज को सारा का सारा अगर वो एक गुड्स के कंजम्पशन पे लगा दे तो दूसरे गुड्स का प्रोडक्शन हो ही नहीं पाएगा, उस पर रिसोर्सेज है ही नहीं आपके पास में। उसके बाद जब वो इसका प्रोडक्शन बढ़ाने, बढ़ाएगा तो रिसोर्सेज कहाँ से लाएगा? वो वहाँ से रिसोर्सेज को शिफ्ट करेगा। तो वहाँ से जब रिसोर्सेज को शिफ्ट करेगा तो वहाँ तो रिसोर्सेज अब कम हो गए, तो वहाँ पे प्रोडक्शन कम होगा। तो एक बात तो समझ आइएगा कि एक चीज का प्रोडक्शन हम तभी कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं जब हमें दूसरे प्रोडक्शन को क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। तो रिसोर्सेज शिफ्ट करोगे तो कितना हो गया, चौदह। नेक्स्ट टाइम अगर आप यहाँ पर और बढ़ाना चाहते हो तो रिसोर्सेज और यहाँ से उठाना पड़ेगा। तो यहाँ पर अब आपके पास में बारह आपके पास में होगा। तो अब सवाल यह है कि यहाँ पर एक गेन के लिए एक सेक्रीफाइस करा, आप एक गेन के लिए दो सेक्रीफाइस क्यों कर रहे हैं? बात कर रहे हैं कि एक के लिए एक सेक्रीफाइस करा, आप एक के लिए दो क्यों कर रहे हैं? क्योंकि रिसोर्सेज सारे हमारे इक्वल एफिशिएंट नहीं होते हैं। पहले बेटर रिसोर्सेज को आपने शिफ्ट करा तो आपका प्रोडक्शन हो गया। अब सेम उतना ही प्रोडक्शन करने के लिए उससे लेस रिसोर्सेज को आप अपनी तरफ शिफ्ट कर रहे हो। मैंने एक स्कूल में डेस्क उठाने का एग्जाम्पल भी लिया था, आपको याद होगा, वीडियो में जाके देखिएगा। तो उससे लेस रिसोर्सेज को अब अपनी तरफ आप शिफ्ट करेंगे, क्योंकि जब भी कभी आप रिसोर्सेज की नीड होगी, मैंने आपको बताया था कि अगर आपके क्लासरूम में चार दो लड़के ऐसे चाहिए जिनको डेस्क वगैरह उठवाना है, तो आपके जो, आ, जो भी क्लास में बच्चे को लेने के लिए आएँगे वो सबसे बड़े हेल्दी और बड़े जो होंगे एजेज में और लंबे तगड़े होंगे, उसको उठा करके लेके जाएँगे। और उतना ही काम उन्हें करवाना है, फिर से बच्चे लेने के लिए क्लास में आ गए वो, तो अब उतना एफिशिएंट तो नहीं मिलेगा, उससे कम एफिशिएंट मिलेगा, तो वहाँ से वो ज्यादा बच्चों को पकड़ के लेके जाएँगे उतना ही काम करवाने के लिए। तो resources are not equally efficient, तो रिसोर्सेज इक्वल जो है एफिशिएंट नहीं होता है। क्लियर है? तो इसी वजह से रिसोर्सेज इक्वली एफिशिएंट नहीं होता है, तो नेक्स्ट टाइम सेम प्रोडक्शन के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले से ज्यादा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। क्लियर है? तो आप ये जो आपका सेक्रीफाइसिंग रेट है ना, इसको एमआरएस नहीं बोलते हैं, बहुत सारे बच्चे एमआरएस एमआरएस बोल रहे हैं, एमआरटीएस बोलते हैं, marginal rate of technical substitution. तो सबसे पहले जो आपका सवाल आया था तो इसमें आपको क्या करना था, इस सवाल में मार्क्स तो लेना है, तो पहले आपको क्या करना था, पहले आपको एक टेबल बना देना था इसमें, ठीक है। टेबल बनाने के बाद आप इसका डायग्राम भी बना देते, चाहे वो फ्री हैंड बना दो आप। उसके बाद आप लिखते, ऊपर ही आप लिख देते क्या, because of, because of increasing MRTS, MRTS, ठीक है ना, PPC curve is convex, is concave to the origin. Clear है? ये बात आपको लिखने के बाद आप टेबल एंड डायग्राम बनाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं, आप अपने टेबल में टूट के पढ़ते हैं, जैसे कि यहाँ पर यहां पर टेबल में ढूंढ के पढ़ते हैं कि टेबल के फर्स्ट यूनिट पर आप देख रहे हैं कि एक चीज का एक्स्ट्रा प्रोडक्शन करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, यहां पर एक को सेक्रीफाइस कर रहे हैं। नेक्स्ट टाइम हम एक और एक्स्ट्रा प्रोडक्शन करने के लिए हम दूसरे को सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि हमारे पास में रिसोर्सेज लिमिटेड है। अगर हम एक का प्रोडक्शन इंक्रीज करेंगे तो हमें रिसोर्सेज को वहां से हमें शिफ्ट करना पड़ेगा, दूसरे प्रोडक्शन कम हो जाएगा। लेकिन जो हमारे पास में सेक्रीफाइसिंग रेट है वो इंक्रीजिंग है। क्यों? क्योंकि हमारे रिसोर्सेज इक्वली एफिशिएंट नहीं है। क्लियर है? तो वहां अंडरलाइन कर देंगे आप। तो इसलिए हमें पहले से ज्यादा रिसोर्सेज को शिफ्ट करना पड़ेगा। इस बात को आपको एक्सप्लेन करना था यहां पर। क्लियर है जी? तो अब आपके पास में फर्स्ट क्वेश्चन में डायग्राम, टेबल और टेबल का ही एक्सप्लेनेशन जाता है इसमें, तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन का पहला वाला पार्ट का आंसर आ जाता है। Under what condition would it be convex to the convex and a linear. ये किस कंडीशन में कॉन्वेक्स हो सकता है, लीनियर हो सकता है? कॉन्वेक्स का तो मतलब तभी हो सकता है जबकि आपका एमआरएस क्या हो, डिक्रीजिंग हो। एमआरएस क्या हो आपके पास में, डिक्रीजिंग हो। तो अंडर वो कंडीशन पूछ रहा है, तो उस कंडीशन में जहां पर आपका एमआरएस डिक्रीज होता है वहां पर आपका ये क्या हो जाएगा, कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन हो जाएगा। मतलब हर नेक्स्ट आपके पास में जो रिसोर्सेस है पहले से बेटर है। क्लियर है? तो बस आपको एक रीजन डालना था उसमें। और आपके पास में और, और इसमें क्या करना था आपको, कॉन्वेक्स। तो ये कॉन्वेक्स आपको जो है पीपीसी के बारे में बताना था कि कब होगा। डायग्राम तो बनाते हैं आप, डायग्राम बनाने के बाद आप रीजन लिख देते हैं because of decreasing MRTS की वजह से ये आपके पास में क्या हो सकता है, कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन हो सकता है। और स्ट्रेट लाइन के बारे में पूछ रहा है, तो स्ट्रेट लाइन किस केस में आपका हो सकता है, जब because of constant MRTS. बताया था ये बात मैंने वीडियो में, देखिएगा। ये स्ट्रेट लाइन किस सिचुएशन में होगा, जब आपके पास में एमआरटीएस क्या हो, जब एमआरटीएस आपके पास में कांस्टेंट हो, तो एमआरटीएस, तो ये पूरा सवाल है ना एमआरटीएस के ऊपर था। ये पूरा सवाल किसके ऊपर घुमाया है इसने, एमआरटीएस के ऊपर। तो आपको पेपर में एमआरटीएस लिखना है, टेबल बनाया है एमआरटीएस के लिए ये पूरा, ठीक है। तो आपको पहले का रीजन यहीं से दे दोगे, दूसरे का रीजन आप दे दोगे, और दूसरे के लिए आप बोलोगे सर आंसर सफिशिएंट कैसे लिखे, क्योंकि हमारे पास में इतनी सी बात में तो मार्क्स मिल नहीं जाएगा। तो कोई बात नहीं, टेबल बना लो ना आप, स्ट्रेट लीनियर का आप एक टेबल बनाइए। कैसे बनाओगे लीनियर का टेबल? नॉलेज से पढ़ने का फायदा यही होता है बच्चे, लास्ट लास्ट मोमेंट पे अगर आपके पास में देखिएगा कैसे बनाएंगे आप, कॉम्बिनेशन आप वही ले लीजिए, कॉम्बिनेशन हो गया, गुड्स एक्स हो गया, गुड्स वाई हो गया, ठीक है। जीरो पंद्रह एक चौदह दो तेरह तीन बारह चार ग्यारह, कितना गेन हो रहा है, एक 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 एक, सेक्रीफाइस कितना हो रहा है, एक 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 एक। तो आपके पास में एमआरटीएस क्या है, कांस्टेंट है या नहीं है, बताइए, कांस्टेंट है या नहीं है? तो जब आपका एमआरटीएस कांस्टेंट होगा तो ये आपका क्या बनेगा, एक लीनियर बनेगा, एक स्ट्रेट लाइन बनेगा आपका क्या, पीपीसी। मतलब कि जब आपके सारे रिसोर्सेस इक्वल एफिशिएंट होंगे, अगर रिसोर्सेज इक्वल एफिशिएंट हुआ, सारे रिसोर्सेज इक्वल एफिशिएंट है, मतलब जितना कैपेबल मैं पढ़ाने में हूँ उतना कैपेबल मैं जो है रोड बनाने में भी हूँ, घर बनाने में भी हूँ। अगर मैं इक्वली एफिशिएंट हूँ, सारे रिसोर्सेज इक्वल एफिशिएंट है, कहीं भी शिफ्ट कर दो उसकी प्रोडक्टिविटी सेम रहेगी। उस केस में मेरे से पहले जितना मैंने रिसोर्स शिफ्ट करा प्रोडक्शन हुआ, नेक्स्ट टाइम अगर मैं और रिसोर्सेज को यहाँ से शिफ्ट करता हूँ तो सारे तो इक्वली एफिशिएंट है, तो उतना ही रिसोर्स शिफ्ट करना पड़ेगा सेम प्रोडक्शन के लिए, तो उतना ही यहाँ डिक्रीज होगा, उतना ही यहाँ पर इंक्रीज होगा। तो आपके लिए यहाँ पर क्या था, एक टेबल, एक स्ट्रेट लाइन वाला आपके पास में डायग्राम आपका आपके पास में आ सकता था, क्लियर है। और आप यहाँ पर एक बात लिख सकते थे, जब सारे रिसोर्सेज हमारे क्या हो, इक्वल एफिशिएंट हो, तो क्यों नहीं मार्क्स मिलेंगे। तो ए में ही लिखने के लिए इतना कुछ आपको मिल गया, तीन तीन डायग्राम मिल गए, तीन टेबल आप क्रिएट कर सकते हो, उसके पीछे रीजन दे सकते हो आप। अब अगला क्वेश्चन क्या था, what do you understand by the mixed economy, explain its main feature with the reference to India. ठीक है, देखिएगा मिक्स इकोनॉमी मॉडल क्या होता है, इसको जरा समझिए। मैंने आपको मिक्स इकोनॉमी मॉडल के बारे में मैंने आपको एक कहानी भी सुनाई थी, सेंट्रल प्रॉब्लम जब मैं आपसे बताने जा रहा था, what to produce, how to produce और होम टू प्रोड्यूस। मैं socialist economy, capitalist economy and mix economy model मैंने बताया था। देखिए क्या होता है, एक सोशलिस्ट इकोनॉमी मॉडल होता है। सोशलिस्ट इकोनॉमी मॉडल का मतलब क्या होता है कि जहाँ पर गवर्नमेंट क्या प्रोडक्शन होगा देश में, ये गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। मैं और आप, हम कोई भी पब्लिक या कोई भी हम जो प्राइवेट जो लोग हैं, हम अपने हिसाब से किसी चीज़ का प्रोडक्शन नहीं कर सकते हैं। गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि क्या प्रोडक्शन होगा और उसको गवर्नमेंट ही प्रोडक्शन करवाएगी। हाउ टू प्रोड्यूस, मैं नहीं सोच सकता कि मुझे मशीन से करना है या लेबर से प्रोडक्शन करना है, वो गवर्नमेंट जैसे बोलेगी वैसे प्रोडक्शन करना होगा। होम टू प्रोड्यूस, गवर्नमेंट बोलेगी जिसके लिए प्रोडक्शन करना उसी के अकॉर्डिंग चीजें बनेंगी। तो ऐसे इकोनॉमी में मॉडल जिसमें what to produce, how to produce, whom to produce, तीनों सेंटर प्रॉब्लम का डिसीजन आप गवर्नमेंट अपने कंट्रोल में रखती है और सारा प्रोडक्शन का काम गवर्नमेंट खुद करती है, तो उस कंट्री को हम सोशलिस्ट इकोनॉमी मॉडल कहते हैं। लेकिन यहाँ पर एक तो सोशलिस्ट इकोनॉमी मॉडल होता है, एक कैपिटलिस्ट इकोनॉमी मॉडल होता है। खासकर सोशलिस्ट इकोनॉमी मॉडल वहाँ पर अप्लाई करने की कोशिश करते हैं जहाँ पर लोग बहुत गरीब होते हैं, मतलब कि ऐसा नहीं है कि लोग इतनी बुरी स्थिति में लोग हैं कि जैसे मान लीजिए कि अभी कुछ कुछ हाल के दिनों में जैसे कि श्रीलंका की स्थिति बनी, या फिर आप देखेंगे तो आपको जो है नाइजीरिया वगैरह की कंडीशन देखिए आप। नाइजीरिया ऐसा देश जहाँ पर बहुत ज़्यादा गरीबी है, ऐसे देश में ये खुद अपना कुछ स्टार्टअप भी नहीं कर सकते हैं, कुछ बिजनेस भी नहीं कर सकते हैं, तो व्हाट टू प्रोड्यूस गवर्नमेंट ही अपना स्टार्टअप करेगी वहां पर, हाउ टू प्रोड्यूस गवर्नमेंट ही वहां पर डिसीजन लेगी जब स्टार्ट करता है, और होम टू प्रोड्यूस गरीब लोगों के फेवर में ये चीजें बनेंगी। तो इन गरीबों लोगों को उत्थान करने के लिए सरकार को अपने हाथ में कंट्रोल लेना पड़ता है। इसे ऐसे कंट्री के अंदर सोशलिस्ट इकोनॉमी मॉडल को लागू किया जाता है। लेकिन बात हो अमेरिका और रूस जैसे देशों की, जहाँ जो कि एक डेवलप कंट्री है, जहाँ पर ज़्यादातर लोग रिच है, लोगों के पास क्रिएटिविटी है, लोगों के पास में एजुकेशन स्किल है, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन है उनके पास में, सब कुछ है उनके पास में। तो व्हाट टू प्रोड्यूस, तो लोग अपने हिसाब से देख लेंगे क्या प्रोडक्शन करना है। गवर्नमेंट बोलती है हमें इसमें कोई इंटरफेयर नहीं करना है। आपको लगता है जिससे प्रॉफिटेबल है आपके लिए, आप प्रोडक्शन करो। हाउ टू प्रोड्यूस, जिससे आपका कॉस्ट मिनिमाइज हो उससे प्रोडक्शन कर लो भैया, लेबर से आ रहा है तो लेबर से कर लो, कैपिटल से आया तो कैपिटल से कर लो। होम टू प्रोड्यूस, भाई जो आपका प्रोडक्ट को लेता है आप उसके लिए प्रोडक्शन करो, इसमें हमारा कोई रोल नहीं है। तो जब ऐसे तीनों जगह में कोई रोल अपनी कंट्री नहीं रखती है तो ऐसे इकोनॉमिक मॉडल को हम क्या बोलते हैं, जहां प्राइवेट सेक्टर ही, सिर्फ प्राइवेट सेक्टर ही होती है, उसको हम बोलते हैं कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक मॉडल कहते हैं। और एक, लेकिन भारत एक ऐसा देश रहा जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद होने के बाद भारत की स्थिति भी कुछ अच्छी नहीं थी। गरीबों की संख्या यहाँ पर बहुत ज्यादा हो चुकी थी, हजारों साल गुलाम रहे, या अब अंग्रेज वाला पीरियड मत देखिए, 200 साल पहले मुगलों का भी समय आप गिनिए इसके अंदर। इतने सालों से जो है हम गुलाम चलते आ रहे थे। 1526 से जो है मुगल का समय था, तो 400-500 साल का गुलामी तो आपको यही नजर आ रहा है साफ साफ। और इन सब ने लूट घसूट का ही काम करा। तो उस वजह से जो उसका प्रभाव पड़ा, जो गरीबों की संख्या बढ़ी, और वो अब इतने सामर्थ्य नहीं रह पाए थे कि वो खुद का भी कुछ अपने भले के बारे में कुछ सोच पाए या कुछ कर पाए, कुछ इफेक्टिव कुछ इफेक्टिव चीजें वो कर पाए। तो यहां पर भारत ने क्या करा कि ये भारत के सामने भी समस्या थी सोशलिस्ट इकोनॉमिक मॉडल की तरफ जाने की, व्हाट टू प्रोड्यूस, हम ही प्रोडक्शन करते हैं। एक, एक और बात थी, ईस्ट इंडिया कंपनी जब आई थी, प्राइवेट सेक्टर आई थी, वो एक कंपनी आई थी, उस एक कंपनी ने इतना बड़ा अपने आप को कर लिया कि वो पूरा भारत पे कब्जा कर लिया। तो प्राइवेट सेक्टर, अभी देश आजादी हुआ था और प्राइवेट सेक्टर का खेल पहले भारत में अच्छी तरीके से हो चुका था, उससे ही हम पहले से डरे और सहमे हुए थे। कहीं ना कहीं प्राइवेट सेक्टर को हम उस तरीके से फलने फूलने अब देना नहीं चाह रहे थे जैसे कि ईस्ट इंडिया कंपनी को दिया था हमने। उस गलती को रिपीट करने की हमारी मानसिकता बिल्कुल भी नहीं थी उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर। तो 1947 के अंदर जैसे देश आजाद हुआ, सरकार ये मन बना चुकी थी कि इस बार हम इतनी छूट और वो सिचुएशन दोबारा हम उस सिचुएशन में नहीं फंसेंगे जहां पर हमें आजादी के लिए 200 साल संघर्ष करना पड़ा। चीजें अपने कंट्रोल में रखेंगे, सब चीजों के लिए हमसे परमिशन लेना पड़ेगा। स्टार्टिंग में कोई चीज अगर ऊपर नीचे होगी तो हम वहीं पर चीजों को कंट्रोल कर लेंगे। तो सरकार ने क्या, क्या करा, व्हाट टू प्रोड्यूस, ज्यादातर चीजों का प्रोडक्शन अपने कंट्रोल में रख लिया कि भैया हम प्रोडक्शन करेंगे गरीब लोगों के लिए, व्हाट टू प्रोड्यूस, हम एफिशिएंटली प्रोडक्शन कर लेंगे, हमारे पास में थोड़ा सा पैसा भी है। तो व्हाट टू प्रोड्यूस गवर्नमेंट ने अपने हाथ में रख लिया ज्यादातर, यानी कहा हंड्रेड परसेंट नहीं रखा, बट आप मान के चलिए eighty percent, eighty five percent चीजें अपने कंट्रोल में रख ली। सेवेंटी डिफरेंट इंडस्ट्रीज जिसमें कि कोई और उतर ही नहीं सकता था, सरकार ही चलाएगी उसको, इस तरह का कंट्रोल सरकार का था। हाउ टू प्रोड्यूस, सरकार ने लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी को यूज करा।
होम टू प्रोड्यूस, गरीबों के फेवर में चीजें बने, उसका प्रोडक्शन सरकार ने करा। उसके लिए चीजें थोड़ा सा रेट क्या होना चाहिए, दाम कम दाम की चीजें बननी चाहिए, कम दाम में क्वालिटी थोड़ी डिक्रीज सरकार को भी करनी पड़ेगी, तो लो क्वालिटी का प्रोडक्शन देश में होने लग गया। और, और आप गवर्नमेंट भले एक बहुत ही पॉजिटिव माइंडसेट से, वो मैं ये नहीं कह रहा कि सोशलिस्ट इकोनॉमिक मॉडल को फॉलो करा, लेकिन जिस इकोनॉमिक मॉडल को फॉलो करा, एक नाम का मिक्स इकोनॉमिक मॉडल था, वो एक नाम का था, उसमें 80% से 85% सारा का सारा सोशलिस्ट वाला उतार दिया, 15% कैपिटलिस्ट का उतार दिया। जब दोनों ही इकोनॉमिक मॉडल को मिक्स करके एक इकोनॉमिक मॉडल बनाया जाता है, इसी को हम बोलते हैं मिक्स इकोनॉमिक मॉडल, जहां पर कुछ डिसीजन सरकार भी लेती है, जहां पर आ, कुछ डिसीजन सरकार भी लेती है, कुछ डिसीजन प्राइवेट सेक्टर भी लेती है, दोनों फीचर पाए जाते हैं। लेकिन उन 1947 में गलती देश ने कर, कर चुके थे कि वो एक आ, मिक्स इकोनॉमिक मॉडल के नाम पर सोशल इकोनॉमिक मॉडल को अपने पर अपने सर पर लाद चुके थे। अब क्या हुआ, ये आपको पता है, लेबर का भले ही इरादा, गवर्नमेंट का इरादा क्या हो, बड़े ही अच्छे इरादे हो, वो एक अलग बात है, बट एग्जीक्यूशन कैसे होता है सवाल अब उस पर आ जाता है। एग्जीक्यूशन के मामले में आपको पता है कि सरकारी कर्मचारियों को मैनेज करना बड़ा डिफिकल्ट है, क्योंकि सरकारी कर्मचारियों को एक बात का प्रॉमिस दे दिया जाता है कि आपको काम पे से नहीं निकाला जाएगा। इस, इस प्रॉमिस की वजह से, और दूसरी बात क्या है कि सरकारी कर्मचारी के ऊपर जो बैठे हुए हैं उसको देखरेख करने के लिए वो भी एक खुद सरकारी कर्मचारी है, उसके ऊपर जो बैठा हुआ है वो भी एक खुद सरकारी कर्मचारी है। पूरा गवर्नमेंट एम्प्लॉय का एक पूरा का पूरा चैन बना हुआ है। अभी दिल्ली में एमसीडी का इलेक्शन है, मैं इसमें ही एक चेन का एक उदाहरण लेता हूं कि और भी अगर मैं स्टेट की बात करूं तो कई बार ऐसा देखने को मिलता है, या कितनी सच्चाई है इस बात में मैं नहीं जानता हूं, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसी चीजें देखने को मिल जाती हैं। क्या कि एक एम्प्लॉय जॉब पर नहीं जा रहा है और अपने ऑफिसर को पीछे वो अपनी तनख्वाह में से एक छोटा सा 10% 5% हिस्सा पकड़ा दे रहा है, वो उसकी हाजिरी लगा देता है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर आकर के तो वो इन्फेक्शन नहीं करेंगे ना कि ऑफिस में कितने लोग आए हैं काम करने के लिए, इतना पॉसिबल नहीं होता ना, क्योंकि उनको तो एक्सटर्नल रिलेशंस में ही पूरा टाइम उनका चला जाता है, विदेशी मंत्रालयों को संभालने पूरा समय चला जाता है उनके पास में। तो तो ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय आपस में करप्शन साठ गांठ कर करके ये प्रोडक्शन पर प्रोडक्शन से बचते हैं, तो आउटपुट लेवल देश में हमारा क्या होने लग गया, कम होने लग गया, और जनसंख्या में विस्फोटक वृद्धि होने लगी। जनसंख्या बढ़ता चला गया, पॉपुलेशन का, पॉपुलेशन बढ़ता चला गया और प्रोडक्शन आउटपुट लेवल कम होता चला गया, क्योंकि प्रोडक्टिविटी इतनी नहीं थी, क्वालिटी भी डाउन थी। तो अब हमें क्या करना पड़ा, हमें गेहूं जैसी चीजों को बाहर अमेरिका से खरीदना पड़ रहा था।
आपको याद होगा नाइनटीन सिक्सटीज में भारत और पाकिस्तान का एक युद्ध हुआ था। उस युद्ध में लाहौर तक भारत की सेना जो है वो जा चुकी थी, लेकिन अमेरिका ने वार्निंग दी कि अगर आप अपने आप को पीछे नहीं करोगे इस युद्ध से तो हम आपको जो है वीट की सप्लाई रोक देंगे। तभी तो हमने ग्रीन रेवोल्यूशन लेकर के हम आए। ये इंडियन इकोनॉमी का पार्ट है, वो बाद में देखेंगे, ठीक है। लेकिन मैं आपको एक स्टोरी बताने के जा रहा हूं यहां पर कि इस तरीके से क्या हुआ, हम, हम डिपेंड हो गए दूसरी चीजों के ऊपर, और वो चीज हम खरीदते कैसे थे। अब हम गवर्नमेंट एम्प्लॉय को तनख्वाह भी दे रहे हैं, ये सामान ही बना के नहीं दे रहा, हम बेच भी नहीं रहे और उधार भी ला रहे हैं, खरीद कहां से रहे हैं, उधार ले रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह से खरीद रहे हैं, ये चल रहा था। गवर्नमेंट एम्प्लॉय की तनख्वाह बांट रहे थे, सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, मैक्सिमम लोग गवर्नमेंट एम्प्लॉय था उस समय। और उधार कब तक लेते, कब तक लेते उधार, उसका ब्याज का भी बटन तो आता है। उन्नीस सौ नब्बे में ये स्थिति हमारे पास में अब आ चुकी थी कि शेष विश्व ने उधार देने से मना कर दिया था, क्योंकि ऑलरेडी इतना उधार था, समझ चुके थे उनके पास पैसा है नहीं, चुकाने की क्षमता है नहीं। अब हमारे पास में जो गोल्ड था उस गोल्ड को देकर करके हम सामान को खरीद सकते थे, ये ऑप्शन था हमारे पास में, वो भी हमारे पास में पंद्रह से बीस दिन का स्टॉक था। फिर वर्ल्ड बैंक का जो है कुछ गाइडलाइन आई, डॉक्टर मनमोहन सिंह जो कि अभी मोदी से पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे देश के, ये उस समय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर थे, उन्नीस सौ बानवे की उन्नीस सौ बानवे का किस्सा ये। उन्होंने कुछ चीजें लेकर के आए, वो एलपीजी लेकर के आए, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन। उन्होंने क्या करा कि जो अस्सी परसेंट यहां पर हम सोशलिस्ट इकोनॉमी का जो मॉडल लेके घूम रहे हैं, इसमें से हम ऐसा करते हैं कि बीस परसेंट सोशलिस्ट रखते हैं और अस्सी परसेंट हम कर देते हैं प्राइवेट, क्योंकि प्राइवेट में प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना सबसे बड़ा जो है एक तरीके से इंसेंटिव होता है लोगों के लिए, और वहां पर सब इंडिविजुअली कंट्रोल में आ जाएंगे, एक ही पीछे से पूरा चैन नहीं आएगा, और वहां पर जो उसका मालिक होगा वो खुद ही काम करवा लेगा। अब देखिए प्राइवेट सेक्टर में कैसे काम करवाते हैं मालिक, आपको तो एक्सपीरियंस है ही। तो यहां पर इस वजह से प्रोडक्शन लेवल हमारे देश में फिर क्या आने लग गया, बढ़ने लग गया, प्राइवेट सेक्टर आने लग गया, फॉरेन इन्वेस्टमेंट को हमने इंक्रीमेंट करा, ग्लोबलाइजेशन भी करा हमने, विदेशी व्यवसाय को देश में हमने उतारा, जिससे फॉरेन करेंसी आई, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आया, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ, प्रोडक्शन लेवल हुआ। फिर उस स्थिति से आज की स्थिति में बदलाव आ पाया। तो ये हमारे पास में एक सवाल ये था कि what do you understand by the mix economy, वो एक ऐसी इकोनॉमी मॉडल जिसके अंदर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी का भी फीचर है और आपके सोशल इकोनॉमी के भी फीचर हैं। Explain its main feature with the reference to India. India के रेफरेंस में इसके मेन फीचर बताइए क्या है। इसमें ऐसे बड़े-बड़े सेक्टर्स जिसके अंदर प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्ट नहीं कर सकती है, लाइक आप रेलवे ट्रैक बिछाना किसी प्राइवेट सेक्टर की बस की बात नहीं है। दूसरा एग्जाम्पल, हाईवे बनाना भी प्राइवेट सेक्टर की अब तो है बट पहले नहीं था। तो ऐसे प्रोजेक्ट जिसमें कि बहुत बड़ा कैपिटल, ह्यूज कैपिटल की नीड होती है और रिटर्न बहुत लॉन्ग रन में मिलना है, पचास साठ साल के बाद मिलना है या पचास साठ साल में जाकर के रिटर्न मिलना है, तो वहां पे कोई भी प्राइवेट सेक्टर इन्वॉल्व नहीं होती है, तो गवर्नमेंट उसको अपने कंट्रोल में रख करके खुद ही डेवलप करती है।
सरकार गरीबों के लिए यहाँ पर कुछ जो है, जैसे कि सरकारी स्कूल, सरकार अस्पताल, सरकारी अस्पताल, इसका भी कुछ अपनी तरफ से काम करती है। तो ये हमारे पास में क्या था, ये हमारे पास में एक मिक्स इकोनॉमी मॉडल है। ठीक है जी, पहला क्वेश्चन आपको समझ में आया। पहले सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है, following table shows the supply to a office per month by a firm A B C, constructing the market, calculate the market supply schedule. Market supply आपको बनाना है, तो भैया मार्केट सप्लाई क्या होता है, जो एग्रीगेट सप्लाई होता है उसका सम होगा, तो आपके पास में इसको ऐड कर देना है आप, तो आपके पास में क्या आ जाएगा, मार्केट सप्लाई आ जाएगा। क्लियर है जी? एक, हाँ जी सैम बताइए, लिखे कैसे हैं। चलो इसका, इसका मटेरियल मैं टेलीग्राम पे शेयर कर रहा हूँ आज, ठीक है ना। इसका मटेरियल अभी मैं एक आधा घंटे क्लास के बाद टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, बाकी समझा तो दिया ना मैंने आपको, ठीक है। इस क्वेश्चन को टेलीग्राम का लिंक जो डिस्क्रिप्शन पे आपको मिला, आपको दिया हुआ है। नेक्स्ट अगर आप देखते हैं मार्केट सप्लाई कैसे बनेगा, एक फर्म जो सप्लाई कर रही है वो इंडिविजुअल सप्लाई है और सभी फर्म मिलकर के जो सप्लाई कर रहे हैं वो मार्केट सप्लाई है, समझे। मार्केट सप्लाई क्या है मैं बताता हूँ। एक दुकानदार ने दस पेप्सी की बोतल बेची, दूसरे दुकानदार ने पांच पेप्सी की बोतल बेची, तो पूरे मार्केट में तीन दुकानदार है, इसने बीस पेप्सी की बोतल बेची, तो पूरे मार्केट में कितनी बिकी है, तो पैंतीस बिकी है ना। इसी को हम मार्केट सप्लाई कहते हैं, समझे। पूरे बाजार में कितनी बिकी। ऐसे ही फर्म ए का सप्लाई है, फर्म बी का सप्लाई है, फर्म और आपके पास में आपके सी का सप्लाई है, तो आप इसको आप ऐड कर देंगे तो आपके पास में मार्केट सप्लाई आ जाएगा। इसी तरीके से आपके पास में ऐड कर देंगे मार्केट सप्लाई आ जाएगा। और आपको क्या करना है, आपको एक प्राइस लेना है, यहाँ पे सप्लाई का आप कहीं भी ले लीजिए, क्वांटिटी सप्लाई का यहाँ ले लीजिए, यहाँ प्राइस का लेवल ले लीजिए, और एक आपके पास में सप्लाई कर्व आ जाएगा, मार्केट सप्लाई कर्व। ठीक है जी। Question number three, what are the assumption of indifference curve analyze, also explain the concept of marginal rate of substitution. Marginal indifference curve पर थे और मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन क्या होता है, वो एक डिक्रीजिंग नेचर का होता है because of law of diminishing marginal utility. ये आप अपने वीडियो में देखेंगे ना, इंडिफरेंस कर्व के क्लास वन में देखेंगे तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा, उसका आपको अजम्पशन भी मिल जाएगा। क्लियर है? और आपके पास में What do you mean by the term economics of scale, why do these economics term into the diseconomics, discuss their nature and effort on pricing. ये क्वेश्चन है, इसका पहले फुल फ्लैश आपको आंसर सेंड करूंगा, ये क्वेश्चन तैयार कर लेना, ये आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले आंसर सेंड करके मैं इसी क्लासेस रखूंगा, या तो आज रख दूंगा या तो कल रख दूंगा। हाँ जी, आपके पास में शटडाउन पॉइंट ऑलरेडी डिस्कस है हमारे पास में, ये मेरे नोट से बिल्कुल के बिल्कुल है। शटडाउन पॉइंट की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, क्या एक फर्म अल्पकालीन में अपने निश्चित बंद उत्पाद, explain the concept of the shutdown point, will a firm unable to cover part of its fixed cases production in short run, derive the short run supply curve of the perfect competition firm. Perfect competition में आपको पता है कि शॉर्ट रन सप्लाई कर्व जो लास्ट क्लास देखिएगा मैंने आपको कुछ इस तरीके का बताया था, जो ये वाला सेगमेंट हमारा होता है कुछ इस तरीके का, मैंने आपको एक क्लियर पॉइंट आपको अलग अलग बताया था ना, यही मेरा शॉर्ट टर्म सप्लाई कर्व है, ठीक है जी। क्योंकि जहां मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट होता है वहां फर्म इक्विलिब्रियम होता है, प्राइस जैसे जैसे आपका इंक्रीज होगा वैसे वैसे नया सेटअप आएगा और इस प्राइस इंक्रीज होता चला जाएगा और क्वांटिटी भी आपकी बढ़ती चली जाएगी। क्लियर है जी। तो पांच क्वेश्चन करने थे, सात दिए हुए थे। लंबे समय में एक अधिकार प्रतियोगिता के तहत मूल्य कैसे निर्धारित किया जाता है, आरेख की सहायता से बताइए, और किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी दीजिए। तो अब इस पेपर में से, पेपर मैंने आज आपके सामने दिखाया है, अब इसके सॉल्यूशन के साथ में जो जो कुछ अलग क्वेश्चन है सॉल्यूशन के साथ अभी ऐसे बताता जाऊंगा तो आपको ये नहीं पता चलेगा लिखना कैसे है। सॉल्यूशन के साथ में मैं अगली क्लास रखता हूँ पेपर का, कि पेपर आपका कुछ इस तरीके का ही आपका आया है, लेकिन सात सवाल में से पांच तो आप सात में से छह कर सकते हैं, पांच तो आप वो सेलेक्ट करें जो आप सबसे बेस्ट कर सकते हो। क्लियर है? कह रहे प्राइस पांच पर फर्म एक ने अपनी सप्लाई नहीं बढ़ाई। मार्केट सप्लाई में आपका यहाँ पर हाँ कुछ हो सकता है कि seven point five, one thirty, one, पर उससे कोई लेना देना नहीं है, आपको क्वेश्चन में गड़बड़ी नहीं निकालनी है। अगर इसने कम, कई बार इंडिविजुअल सप्लाई किसी और रीजन से कम हो सकती है, एक इंडिविजुअल फॉर्म पे अदर इफेक्ट भी पड़ सकते हैं।
क्या पता वो जो फर्म है उसके ऊपर सरकार ने टैक्स लगा लगा दिया हो, इस वजह से सप्लाई कम कर दिया, पर मार्केट सप्लाई तो ऑल ओवर बढ़ेगी बढ़ेगी। तो एक क्वेश्चन भी होता है कि इंडिविजुअल सप्लाई कई बार लॉ ऑफ सप्लाई उस पर एप्लीकेबल हो या ना हो, बट मार्केट सप्लाई पर तो लॉ ऑफ सप्लाई आपका एप्लीकेबल हो जाता है। कभी फॉलो करती भी है, कभी नहीं भी फॉलो करती है। कई बार ऐसा होता है कि फर्म प्राइस बढ़ा बट फर्म ने सप्लाई नहीं बढ़ाई अपने, पता लगा पीछे से टैक्स भी बढ़ गया, सप्लाई उसकी और उल्टा कम हो गई। तो इंडिविजुअली तो आप लॉ ऑफ सप्लाई के अगेंस्ट भी जा सकते हैं, but all over market impact तो आपका लॉ ऑफ सप्लाई को फॉलो करता है। अब देखो अक्षय, आप इतनी बार आप मैसेज कर रहे हैं, आप बैच में आप डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं। एक बार मैंने आपका मैसेज यहाँ पे देख लिया है, इस तरीके की जो चीज़ें हैं ना टॉयलेट नहीं होंगी सर, इसलिए आपके कमेंट को मैं यहाँ से हटा रहा हूँ। हाँ जी देखिए जरा यहाँ पे ये चीज़ आपको समझ में आई या नहीं आई बताइए जरा। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर, ये चीज़ आपको समझ में आई या नहीं आई? क्वेश्चन नंबर आपके पास में है यहाँ पर थर्ड, इफ द प्राइस, अच्छा थर्ड का पार्ट ए कह रहे थे, अब ये लो थर्ड का कह रहे हैं पार्ट ए करवा दो, पार्ट ए करवा दो, पार्ट ए करवा दो। भाई यार क्लासेस क्यों नहीं देख रहे हो बच्चे? क्या है, if the price of commodity falls from eight to per units to पांच, प्राइस क्या हुआ आपका आठ से पांच हो गया, ठीक है जी, per unit. The consumers demand increase from ten to sixteen unit, quantity क्या हुआ टेन टू सिक्सटीन यूनिट हुआ। अब आपके what is the elasticity of demand for a commodity, तो आप क्या लेंगे इसके ईडी के लिए, ईडी इक्वल्स टू क्या होगा आपका, फॉर्म नंबर वन या फॉर्मूला नंबर टू लगेगा बताइए, फॉर्मूला नंबर आपका वन या टू लगेगा बताओ, कहीं पर भी परसेंटेज है नहीं है, तो फॉर्मूला नंबर ईडी का न्यूमेरिकल करवाया नहीं करवाया, डिमांड का करवाया है ना डिमांड का न्यूमेरिकल, तो क्या करेंगे आप, delta Q by delta P into P by Q, तो ईडी इक्वल्स टू आप सॉल्व करेंगे तो डेल्टा क्यू क्या है आपके पास में, आपके पास में डेल्टा क्यू क्या है? सिक्स और डेल्टा पी क्या आपके पास में दो और ओरिजिनल प्राइस क्या आठ और क्वांटिटी क्या आपके पास में दस। तो ई डी इक्वल्स टू आपके पास में क्या है यहाँ पर? आपके पास में चार आया, दो तीन छः, दो पंचे दस। तो बारह बटे पाँच सॉल्व कर देंगे आप यहाँ पर तो पाँच दूनी दस, पाँच चौक बीस। तो ये आपका ईडी आ गया। इतना आसान सवाल ईडी का आपको न्यूमेरिकल की क्लासेस में देखेंगे ना आप सर। बेटा ध्यान रखिएगा कि पढ़ाई को शुरू से लेके चलो और तरीके से लेके चलो और पूरा का पूरा अच्छे अच्छे ढंग से अपनी पढ़ाई को कंप्लीट करो, ठीक है। अब आप इस सवाल को रट करके आप ये उम्मीद मत करना पेपर में आप सवाल कर दोगे, नहीं कर पाओगे। इसके लिए पूरा डिमांड आपको देखना पड़ेगा, पूरा न्यूमेरिकल की वीडियो देखनी पड़ेगी, इलास्टिसिटी डिमांड की वीडियो शुरू से देखनी पड़ेगी आपको, तभी अटेम्प्ट हो पाएगा। जो सच्चाई है सच्चाई है। यूट्यूब पे लुभावने बातें कर, कर करके आज का समय वो ये कि जो जितना यूट्यूब पे प्यारा प्यारा बोल सकता है, किस्मत उसी की सबसे ज़्यादा अच्छी चलेगी। लेकिन वो काम मैं बिल्कुल नहीं करूंगा, चाहे यूट्यूब पे एक व्यू आए चाहे जीरो व्यू आए, गलत काम का साथ लेकर के मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। क्लियर कट मैं बोल रहा हूँ आपको, पूरा फुल कोर्स करोगे तभी उसका बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा। क्लियर कट बात है। अब क्वेश्चन देखिए ना कहां से आया, कहीं ना कहीं क्वेश्चन तो वेरी करा ना आपका कि why production possibility curve are concave to the origin. खैर मेरे, मेरे पास में इसका आंसर है कि कॉन्केव टू द ओरिजिन क्यों होता है, और लेकिन आप अच्छे से पढ़ेंगे तभी तो इसका आंसर, आपने रट्टा मार लिया, आपको पता नहीं सवाल क्या है, तो क्वेश्चन जब टर्न होगा तो उसका आप आंसर नहीं दे पाएंगे रट्टाफिकेशन से। चलिए इसको देख लेते हैं एक बार ईडी का क्या कह रहे हैं आप। डेल्टा क्यू छः आया ना आपका बाय डेल्टा पी, अच्छा डेल्टा पी आपका तीन आएगा। ED equals to delta Q आपका क्या है छः एंड डेल्टा पी तीन आया और प्राइस क्या आपका आठ और क्वांटिटी क्या आपके पास में दस। तो सॉल्व करेंगे आप इसको तो आपके पास में आ, दो तीन दो पंचे दस, आगे सॉल्व करेंगे चौबीस बटा आपके पास में क्या आया पंद्रह, delta Q by delta P into price in upon में क्वांटिटी, चौबीस बटे आपके पास में क्या है जी पंद्रह आया आपके पास में। क्लियर है? तो वन पॉइंट सिक्स इसका आंसर है। नहीं ये सिलेबस में आपका डिलेमा जो है सिलेबस में नहीं है कार्तिक, पहले हुआ करता था अब नहीं है। ठीक है जी। तो पेपर कैसा था मैंने बता दिया आपको, जरूरत बस सिर्फ इस चीज़ की है। अब मैं कल की क्लासेस में मुझे आज आप लोग क्या करेंगे, जो पिछला पेपर दिया था वो पूरा पेपर मुझे आप सॉल्व कर, सॉल्व कर करके आज टेलीग्राम पर शेयर करोगे शाम को कितने बजे तक, फोर पी एम ठीक है, क्लियर है? मैं कल आकर के आपको बता दूंगा पेपर का कौन सी क्लासेस, आपको वीडियो पे मैंने स्टार वगैरह सब कुछ आपको मैंने बना दिया है, ठीक है। और दूसरी बात मैं आपसे करने जा रहा हूं यहाँ पर कि आपके पास में आ, इस पेपर को, इस पेपर में कुछ चीज़ें, एक दो चीज़ें हैं जो कि आपको आपका रह गया या जो आपका डाउट है। एक आ, कल एक डाउट क्लास भी मैं आपका रखूंगा। डाउट क्लासेस में मैं आपका जो है वन बाय वन करके डाउट लूंगा, वो ध्यान से सुन लीजिएगा। डाउट क्लासेस में कल मैं आपका जो है स्केरसिटी का, स्केरसिटी के कल मैं आपके डाउट्स लूंगा, ठीक है ना। ये वाले आप जो है अपने कल डाउट्स क्लियर करवाइए, टॉपिक वाइज चलते हैं स्टार्टिंग से, ठीक है जी। तो स्केरसिटी में किसी को डाउट आता है तो आप अपने डाउट पूछिए, और प्लस आप जो स्केरसिटी के बाद आपके पास में यूटिलिटी में कोई डाउट आता है तो यूटिलिटी के डाउट पूछिए। तो डाउट क्लासेस में इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड अपने डाउट्स को लेकर के आइएगा। उसके बाद फिर मैं आपका इंडिफरेंस कर्व के डाउट्स पूछूंगा, उसके बाद फिर मैं आपका एक्सपेंशन पाथ के डाउट्स आपसे पूछूंगा। तो सारे के सारे आपके जो डाउट क्लासेस में आपके वन बाय वन करके ले रहा हूँ। तो कल मेरे साथ में आप, आपके साथ में क्या है, तो पेपर चेक कर करके मैं बता दूंगा कहाँ पे कमियां हैं, और दूसरा मैं आपके कल डाउट क्लास ले रहा हूँ यहाँ पर। क्लियर है जी, समझे? और सारा का सारा पेपर जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से ही आपका आया हुआ है, जैसे आप देख पा रहे हैं, ठीक है जी। हाँ जी कार्तिक जी, जो मैंने दो दिन पहले दिया था पेपर नंबर वन, उसको एनालाइज करिए आप। आप एक बात को आप समझ क्या रहे हैं, कितने क्वेश्चन है? तीन, चार, यहां कितने डेरिवेशन शॉर्ट, ये पांच, छह, सात, सात सवाल पूछ लिए। सात के बाद आप देखेंगे यहां पर आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, मतलब कि एक पेपर में से बीस क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। आप सिर्फ पांच से सात सवाल मत सोचिए, आप बीस क्वेश्चन। और अगर आपने चार पेपर पढ़ना है आपको पांच दिन में, तो आपके अस्सी क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। मेरे जो चालीस क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे उसको छोड़ दो, वो सारे के सारे इस अस्सी में कवर हो जाएंगे। क्लियर है जी? तो इस समय सिर्फ और सिर्फ एक काम कीजिए, वो काम क्या है कि पेपर को बस अच्छे से एनालाइज करके उसके आंसर को लिखिए। चार paper solve करना है आपको बस। क्लियर है? वो वो उन बच्चों को मैं कह रहा हूं जो बच्चे अभी ज्वाइनिंग जिन्होंने करा है, वो इतना तो कर सकते हैं पांच दिन में। बाकी जो बच्चे पहले से हैं वो ये पूरा सिलेबस तो कवर करके चलना कि पेपर में एक दो क्वेश्चन इधर से उधर हो गया तो आपके पास में, तो आपके पास में उस चीज़ का एडवांटेज रहना चाहिए। ठीक है जी।
हाँ सोल वालों के सिलेबस में नहीं है, ठीक है जी, बस मार्केट लिखा हुआ है तो कुछ भी पूछ लेते हैं कई बार। तो चार बजे तक अपने आंसर मुझे भेज दीजिएगा, नहीं तो कल मैं डाउट क्लासेस आपके लेने के लिए आ रहा हूँ, जिसके डाउट होंगे वो क्लासेस में मोस्ट वेलकम है। कौन सा पेपर, एक पेपर आपका अपलोडेड है, अपने आप ऐप पे देखिएगा। ठीक है जी, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।